गाइस आप सभी के लिए Ahuja का एक छोटा सा सेटअप लेकर आया हूं और ये सेटअप ज़्यादा बड़ा नहीं होने वाला है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का सेटअप होने वाला है। इस सेटअप के अंदर आपका दो सिंगल टॉप, साथ ही दो Horn, दो एम्पलीफायर और वायर केबल और एक स्टेबलाइजर आपको दिनों मिलेगा इस सेटअप के अंदर। और इस सेटअप की Sound क्वालिटी काफ़ी दूर तक आपको सुनने मिलेगा, जो कि 2 किलोमीटर दूर तक काफ़ी अच्छा रेंज आपको दिनों मिलेगा इस सेटअप का Sound. तो आप लोग इस सेटअप को बना सकते हैं और ज़्यादा आपको पैसा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, मात्र आपका तिरपन हज़ार के अंदर ही आपका ये सेटअप कंप्लीट रेडी हो जाएगा। जिस तरह मैं आपको बताऊंगा सेटअप के अंदर सामान वो आपको लेना पड़ेगा और आप लोग कहाँ से लेंगे मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक जो देखेगा आपका इसी पर कोई भी सवाल है तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताइएगा, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो लाऊंगा और मैं हमेशा वीडियो भी लाता हूँ। तो चलिए इस छोटा सा वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे बात करूंगा, देखिए सर ज़्यादा बड़ा सेटअप नहीं होने वाला है। इस सेटअप को आप लोग छोटे मोटे कार्यक्रम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मंदिर, मस्जिद, स्कूल, हॉल प्रोग्राम, इस तरह आप लोग कार्यक्रम में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सेटअप को काफ़ी अच्छा है। बात करूं इस सेटअप को बनाने के लिए आपको क्या क्या सामान लेना पड़ेगा, तो चलिए मैं आपको इनके बारे में एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहले बात करूंगा सेटअप के लिए आपको दो टॉप लेना पड़ेगा, जिस तरह मैं आपको थंबनेल में दिखा हूँ सेम टू सेम आपको वही टॉप लेना पड़ेगा। तो आप लोग Top Box देख सकते हैं, यही है। ये आपका Ahuja का मिनी टॉप है। इसके अंदर आपका एक सिंगल स्पीकर साथ ही बारह इंच स्पीकर डले होते हैं। बात करूं इस टॉप की मॉडल नंबर क्या है, तो इस टॉप की मॉडल नंबर टॉप को लिया हूं और ये टॉप आपका आरएमएस पार दो सौ होता है, इम्पेडेंस आपका एट ओम का होता है और ये आपका टॉप टू में बना होता है। और इसके अंदर जो स्पीकर लगा है ये आपका दो सौ आरएमएस पार के साथ आता है। ये स्पीकर काफ़ी अच्छा दूर तक आपको मतलब Sound आपको सुनने मिल जाएगा इस स्पीकर में। और इस टॉप की वेट आपको 26 किलो वेट देने मिलेगा, जो कि हैवी है, बजेगा काफ़ी अच्छा क्वालिटी के साथ। बात करूं एक टॉप की प्राइस कितना पड़ेगा, तो देखिए एक टॉप की प्राइस आपको अप्रॉक्स 9000 के बीच में आपको मिल जाएगा। आप लोग दो टॉप ले लीजिएगा, अठारह हज़ार में आपका इस तरह दो टॉप बिल्कुल मिल जाएगा। और आप लोग कहाँ से लेंगे मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो देखिए इसके लिए आप लोग अपने एरिया से लीजिएगा, काफ़ी अच्छा रहेगा, आपको कम पैसे मिल जाएगा। अगर आप लोग उधर एरिया से मंगाते हैं तो इसमें आपको ज़्यादा पैसा लगेगा, साथ ही डुप्लीकेट होने का भी खतरा ज़्यादा रहेगा। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा अपने एरिया से लेने का, अगर ना मिले तब आप लोग दूसरे जगह से मंगा सकते हैं, फिर जाकर आप लोग ले सकते हैं। दो ऑप्शन है, आप लोग दोनों में से कर सकते हैं, मतलब अपने एरिया से ले सकते हैं, फिर आप लोग दूसरे जगह से मंगा सकते हैं, फिर ले सकते हैं। चलिए आगे बात करेंगे इसको चलाने के लिए कौन सा एम्पलीफायर रहेगा। तो देखिए इसको चलाने के लिए मैंने पॉपुलर एम्पलीफायर Ahuja का लिया हूँ, जो कि S S A two fifty M. तो इस एम्पलीफायर को आप लोग जानते होंगे अच्छी तरह से। ये एम्पलीफायर आपका आरएमएस पार दो सौ पचास वोल्टेज होता है और इसका मैक्सिमम पार तीन सौ वोल्टेज का होता है। और इस एम्पलीफायर में आपको छः माइक्रोफोन लगाने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग थोड़ा बहुत माइक्रोफोन भी लगा सकते हैं, लाइव प्रोग्राम भी कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो काफ़ी अच्छा है एम्पलीफायर।
और इस एम्पलीफायर में आपको speaker output common four ohm eight ohm और लाइन वोल्ट के आपको सत्तर हंड्रेड इस तरह आपको ऑप्शन मिल जाएगा एम्पलीफायर के बैक साइड में, लेकिन इसमें आपको टू ओम का ऑप्शन नहीं दिया है, तो आप लोग एट ओम वाला चार स्पीकर नहीं चला सकते। और इस एम्पलीफायर को आप लोग पावर सप्लाई में कैसे चलाएंगे एसी और डीसी में, तो देखिए एसी में आप लोग 220 से लेकर 240 वोल्ट में आप लोग चला सकते हैं बड़ी आसानी से। और डीसी की मैं बात करूँ, इसमें आप लोग कार के बैटरी से भी चला सकते हैं, जो कि दो बारह वोल्ट का बैटरी होना चाहिए, दो पीस, तभी ये चलेगा। और बात करूँ इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना पड़ेगा अभी टाइम में, तो इस एम्पलीफायर की प्राइस आपको लगभग सत्रह हज़ार के आसपास आपको पड़ जाएगा। तो आप लोग अपने एरिया से इस एम्पलीफायर को लेने की कोशिश कीजिएगा, लगभग आपको इतने रुपये में मिल जाएगा। चलिए आगे बात करेंगे सेटअप के लिए मैंने दो हॉर्न को भी लिया हूँ और वो कौन सा रहेगा और कितना प्राइस पड़ेगा। तो देखिए इसके लिए मैंने Ahuja का ए you sixty वाला मॉडल को लिया हूँ, जो कि एक ओम वाला डायमोट है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और इसे शायद आप लोग यूज किए होंगे तो आपको पता होगा। और ये यूनिट आपका आरएमएस पावर सिक्सटी वोल्टेज का होता है और इसका मैक्सिमम वोल्टेज आपको नाइन्टी वोल्टेज आपको दिनों मिल जाएगा। और इस यूनिट की प्राइस की मैं बात करूँ कितना आपको लगभग पड़ेगा, तो इसका प्राइस थोड़ा सा आपको ज़्यादा पड़ेगा, जो कि पंद्रह सौ रुपया से लेकर सोलह सौ रुपया में आपको मिल जाएगा एक यूनिट। तो आप लोग दो पीस ले लीजिएगा, अप्रोक्स प्राइस में पकड़ के चलता हूँ जो कि बत्तीस रुपया में, मतलब बत्तीस रुपया में आपका दो यूनिट आराम से हो जाएगा। साथ ही इसके लिए आपको चोंगा भी लेना पड़ेगा, जो कि अठारह इंची का भी ले सकते हैं, फिर आपकी मर्जी से भी ले सकते हैं। फिलहाल अठारह इंची सबसे बेस्ट होता है। आप लोग एक हज़ार में आप लोग एक पीस ले सकते हैं, तो आपको दो पीस लगाना पड़ेगा, मतलब आपको दो हज़ार लगेगा। और आगे बात करेंगे आप लोग हॉर्न को चलाने के लिए कौन सा एम्पलीफायर लेंगे, तो इसके लिए मैंने Ahuja का ही एम्पलीफायर लिया हूँ, जिसका मॉडल नंबर Ahuja का S S A one hundred M. जी हाँ, इस एम्पलीफायर को लिया हूँ और इस एम्पलीफायर को लगभग आप लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका आरएमएस पावर एक सौ का होता है और इसका मैक्सिमम पावर एक सौ तीस वोल्टेज का होता है। इसमें पांच माइक्रोफोन लगाने का ऑप्शन, साथ ही आपको एक ऑक्स का भी ऑप्शन मिल जाएगा एम्पलीफायर में। और इस एम्पलीफायर में आपको स्पीकर आउटपुट आपको कॉमन, एटोम, फोरम और सोलोम का भी ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही लाइन वोल्ट के लिए आपको सत्तर हंड्रेड ये दोनों ऑप्शन मिल जाएगा एम्पलीफायर के बैक साइड में। बात करूं इस एम्पलीफायर को आप लोग पावर सप्लाई में कैसे चलाएंगे एसी और डीसी में, तो एसी में 220 से लेकर 240 वोल्ट, जो कि Ahuja का सभी एम्पलीफायर को इतने वोल्ट देकर ही चलाना पड़ता है और इतना ही रिकमेंड करता है Ahuja. और इसको चलाने के लिए जो कि डीसी का ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि आप लोग कार का दो बैटरी से चला सकते हैं, जो कि 24 वोल्ट में, जो कि 12 वोल्ट का होना चाहिए, तभी एम्पलीफायर चल पाएगा। और इस एम्पलीफायर की प्राइस की मैं बात करूं कितना आपको पड़ेगा अभी टाइम में, तो इसका प्राइस आपका दस हज़ार पाँच सौ के आसपास आपको पड़ जाएगा। तो आप लोग इसे जरूर ले लीजिएगा। और आगे बात करेंगे आप लोग Top Box Horn को एक साथ कैसे कनेक्शन करेंगे और किस प्रकार से चलाएंगे। तो जैसे मैं आपको बताया हूँ, देखिए दो टॉप आपका दो सौ प्लस दो सौ मतलब चार सौ में बनता है। इम्पीडेंस आपका बनेगा एट एट आपका फोर ओम।
तो फोर ओम में आपका बनता है। और एम्पलीफायर जो मैं आपको बताया Ahuja का S S A two fifty M, तो इस एम्पलीफायर में आप लोग एम्पलीफायर के बैक साइड में कॉमन और फोर में कनेक्शन कर दीजिएगा। लोड की मैं बात करूँ तो चार सौ का लोड ये पर काफ़ी बढ़िया से चला लेता है, बारह इंच के हिसाब से काफ़ी बेस्ट लोड है और साउंड क्वालिटी काफ़ी दूर तक आपको सुनने मिल जाएगा। तो बिंदास से आप लोग इस तरह कनेक्शन करके चला सकते हैं। और आगे बात करेंगे हॉर्न को आप लोग किस तरह कनेक्शन करेंगे। देखिए दो हॉर्न आपका बनता है सोलह प्लस सोलह आपका एट ओम, तो इसे भी आप लोग एट ओम में कनेक्शन कर दीजिएगा इस एम्पलीफायर के बैक साइड में। और इसका वोल्टेज आपका 120 वोल्टेज बनता है, तो आराम से चला लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और ये एम्पलीफायर काफ़ी दूर तक आपको साउंड सुनने मिल जाएगा इस यूनिट में, मतलब एल एम यूनिट से भी ज़्यादा दूर तक आपको साउंड इसी यूनिट में आपको मिलेगा। तो साउंड में कोई दिक्कत नहीं आएगा, आप लोग लगा सकते हैं, काफ़ी दूर तक आपको साउंड सुनने मिल जाएगा। और आगे बात करेंगे इन दोनों एम्पलीफायर को आपस में एक साथ कैसे कनेक्शन करेंगे, उनके भी बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा। देखिए जब भी आप लोग इनपुट करेंगे आप लोग छोटे एम्पलीफायर से इनपुट कीजिएगा, मतलब इस एम्पलीफायर से आप लोग इनपुट कीजिएगा और इसी एम्पलीफायर से आउटपुट आपको Ahuja का S S two fifty amplifier में दीजिएगा, जो कि ऑक्स वन या फिर लाइनिंग में, दोनों में से आप लोग कर सकते हैं। इस प्रकार से ये चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और आगे बात करेंगे सेटअप के लिए मैंने और भी दो चीज़ को ऐड किया हूँ, एक है स्टेबलाइजर और दूसरा आपका वायर केबल। स्टेबलाइजर की मैं बात करूँ तो आप लोग कम से कम एक या दो के का लीजिएगा, काफ़ी बेस्ट होगा। मैं कहूँ आप लोग दो के का ही लीजिएगा, आगे चल के आपको कोई दिक्कत ना होगा तो आप लोग दो के का ही ले लीजिएगा। इसका प्राइस आपको ज़्यादा नहीं, अपने एरिया से मार्केट से बनाइएगा, जो कि पैंतीस से लेकर चार हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। आप लोग इसी के रेंज में बना सकते हैं। और इस सेटअप को चलाने के लिए आपको वायर केबल कम से कम पच्चीस रुपया मान लीजिए। एक आप लोग जो चोंगा के लिए आप लोग वायर केबल लीजिएगा वो आपको अलग से लेना पड़ेगा, एक बंडल ले लीजिएगा, पंद्रह सोलह सौ रुपया में आपको मिल जाएगा नब्बे मीटर। उसी प्रकार से आप लोग ले लीजिएगा, अप्रोक्स प्राइस इन्हीं के रेंज में हो जाएगा। तो फाइनली इस सेटअप के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे दिया हूँ। प्राइस की मैं बात करूँ, वायर केबल का प्राइस मैंने ऐड नहीं किया था, इसलिए इसका प्राइस थोड़ा सा बड़ा है, जो कि अप्रोक्स आपका छप्पन हज़ार में इस तरह कंप्लीट सेटअप आ जाएगा। आप लोग अपने एरिया से बना लीजिएगा इस सेटअप को, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का सेटअप रेडी हुआ Ahuja का, तो आप लोग जरूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये सेटअप आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और इसी तरह टॉपिक के साथ, तो आप लोग कमेंट कीजिएगा जरूर।